Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को अपनी हिंदी की शिक्षिका शालिनी का नमस्कार। बच्चों, हमने पिछली कक्षा यूकेजी में वर्णमाला के व्यंजन वर्ण कहाँ तक पढ़े थे? हमने पढ़े थे न से नल तक। तो चलिए बच्चों, उसके आगे के व्यंजन वर्ण हम आज सीखेंगे। बच्चों, प से पतंग पतंग मीन्स काइट। फ से फल फल मीन्स फ्रूट। ब से बतख बतख मीन्स डक। भ से भालू भालू मीन्स बियर। म से मछली मछली मीन्स फ़िश। य से यज्ञ यज्ञ means all of you know यज्ञ, द होली फायर. र से रेलगाड़ी रेलगाड़ी मीन्स ट्रेन। ल से लट्टू लट्टू a toy, a spinning top toy. व से वक, अ बर्ड, क्रेन। श से शलगम शलगम मीन्स अ वेजिटेबल। श से षटकोण। स से सपेरा सपेरा मीन्स स्नेक चार्मर। ह से हल हल मीन्स प्लो, अ फ़ार्मिंग टूल। क्ष से क्षत्रिय क्षत्रिय मीन्स अ वॉरियर। त्र से त्रिशूल त्रिशूल means Lord Lord Shiva's Trishul, everyone knows that. ज्ञ से ज्ञानी ज्ञानी means a knowledgeable person who knows everything. So बच्चों, आपने ये अच्छे से समझ लिया होगा। आप इसको अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे, समझेंगे, लर्न करेंगे और उसके बाद इसकी एक्सरसाइज करेंगे, अभ्यास करेंगे अपनी उत्तर पुस्तिका में, जिसके लिए मैं आपको कुछ अभ्यास कार्य मीन्स एक्सरसाइज देने जा रही हूँ, जो इस तरह से है। फर्स्ट एक्सरसाइज है बच्चों, चित्रों को देखकर पहली आवाज़ लिखिए। मीन्स आप चित्र देखेंगे, पिक्चर देखेंगे, उसके बाद उसकी पहली आवाज़, पहला अक्षर, फर्स्ट वर्ड आप लिखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज, अगला अभ्यास कार्य है, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। न के बाद क्या आता है बच्चों, आप उस अक्षर पर सही का निशान लगाएँगे।
फिर नीचे प्रश्न नंबर तीन है, क्या क से लेकर ज्ञ तक व्यंजन वर्ण पाँच पाँच बार लिखिए। मीन्स बच्चों, क से लेकर ज्ञ तक you will have to write five five times in your notebook. तो बच्चों ध्यान से पहले फर्स्ट लर्न it, पहले याद करो, after then you will have to write on your notebook और फिर उसके बाद मुझे व्हाट्सएप कीजिए। धन्यवाद।